देखे वो फैसले को सुरक्षित किया गया है प्रोसिक्यूटिंग एजिंसी का एक काम है कि वो चालेंज करे अब आम आदनी पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि वो किसी दुर भावना के शिकार है के इजरिवाल जी और उस वज़े से ऐसा है अब यही बात तो एडी बाका पाइदा इसमें जो लर्निट जज थी विकेशन बेंच की उन्होंने कहा है कि बितना धेर सारा एविडेंस है कि वो देख उसको नहीं देख सकती तो इस वज़े से उसको विकृत मानकर इसको चालेंज किया गया है अब अगर जमानत मिल रही होती है तो उसको बहुत रहत क तरह से देखती है हम आदनी पाटी और समझने लगती है कि वो पूरी तरह से बेकसूर है अब जब जमानत रोकी जाती है उसी नियाएक प्रणाली के तहट उसी नियाएक प्रक्रिया के तहट तो कहते है भाजपा इसके लिए जिम्मेदार है तो बेल हो या जेल हो यह सारी जिम्मेदारी prosecuting agency जाच agency की नहीं है ये अदालती कारवाई है और अदालती कारवाई में एक तरफ तो आप धन्यवाद बोलते हैं लेकिन वही कारवाई अगर आपके खिलाफ जाती है आप भाजपा नियंतरड कहते हैं उसी कारवाई को तो ये दोरे माप दंड आम आदनी पार्टी को छोड़ने होंगे पहले क्या कहा जा रहा था कि अगर लोग अप्रूवर बन गए हैं लोगों ने इतने पैसे दिये हैं इसलिए उनको बेल दी जा रही है तो क्या केज़री वाल अप्रूवर बन गए थे उनको तो सूर बार बार कह रहे हैं और कह रहे हैं ऐसा कुछ हुआ ही नहीं तो आप서 मनिसी सोडिया जेल में क्यो हैं विजेन आयर का क्या इंवाल्मेंट था क्या का क्या और लूविन Aid ही है लेकिन सारे कोड से मना क्या है जाने कि घुटाला तो हुआ है अब ये कह रहे है कि prosecuting agency कोई जल्दी क्या है अरे भी prosecuting agency का कामी यह है अगर prosecuting agency जाज agency इस मामले को लेकर challenge नहीं करती तो क्या बोलते लड़ू बाट रहे होते और कह रहे होते देखिए कोई केसी नहीं था अब केस को सपोर्ट करने के लिए कि क्या वज़े रही क्योंकि केजरिवाल जी जेल में गए हैं और क्यों जरूरी है उनका जूडिशल कस्टिडी में या निया एक हरासत में होना तो अगर वो प्रमान दिये जा रहे हैं तो अब कहा जा रहा है कि क्यों जलबा पानी की पूरी तरह से नकारा निकम्मी और भ्रष्ट ये सरकार हो गई है और जब बाकाईदा इल्जामों के साथ सबूत सामने पेश होते हैं जो की एडी ने बाकाईदा दिये हैं